ऑल राइट, हाय एवरीवन, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है और ये वीडियो बनाने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बहुत टाइम से मन नहीं कर रहा था मेरा gate exam के स्पेसिफिक वीडियो बनाने का, तो क्योंकि आईआईएससी ने हमें बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ दी है। आज अगस्त 6 है और हम बात कर रहे हैं कि डेटा साइंस एंड एआई एक नया पेपर इंट्रोड्यूस हुआ है। इससे ज़बरदस्त न्यूज़ आईआईएससी हमें दे ही नहीं सकता था या फिर कोई आईआईटी हमें दे ही नहीं सकता था। मैंने 2020 में एक बात की थी किस तरह से जापान में, चाइना में, यूएस में बीटेक होता है सर डेटा साइंस एआई में, और हमने 2018 में पहली बार बात की थी मास्टर्स प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करने की आईआईटी हैदराबाद के द्वारा। उसके बाद IISc Bangalore ने इंट्रोड्यूस किया, उसके बाद आईआईटी बॉम्बे ने इंट्रोड्यूस किया, उसके बाद आईआईटी कानपुर ने इंट्रोड्यूस किया। ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस ने इंट्रोड्यूस किया एआई एंड डेटा साइंस में मास्टर्स कराना। तो कहीं ना कहीं एक ज़बरदस्त न्यूज़ है और मैं सबको बताना चाहता हूं जो कोई ब्रांच इस डीए पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हैं, इससे ज़बरदस्त मौका आपके पास नहीं है। ये एग्जैक्टली कंप्यूटर साइंस का ब्रांच नहीं है सर। तो इसमें क्या सब्जेक्ट्स होंगे वो मैं प्रेडिक्शन लूंगा और देखते मेरे प्रेडिक्शंस ट्रू हो पाते हैं कि नहीं। तो कुछ बैड न्यूज़ है कि instrumentation paper second paper DA नहीं अटेम्प्ट कर सकते, civil engineers second paper DA नहीं अटेम्प्ट कर सकते, और हो सकता है कि आप अपना प्राइमरी पेपर ही डीए अटेम्प्ट करो। मैं इसमें भी अच्छा डिस्कशन करूंगा, पर सबसे पहले सब्जेक्ट्स क्या होंगे वो डिस्कस करते हैं। सबसे खतरनाक न्यूज होगी अगर सी प्रोग्रामिंग ही हमें प्रोग्रामिंग सब्जेक्ट में डील करना पड़े। मेरे हिसाब से पाइथन आना चाहिए एज ए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, क्योंकि उसी पे हमारा सब डिस्कशन होता है और सारे लाइब्रेरीज हमें जो यूज करने का मौका मिलता है वो पाइथन में हमें अच्छा मौका मिलता है। तो Python as a programming language होना चाहिए, डेटा स्ट्रक्चर्स एल्गोरिदम भी होना चाहिए, पर उस लेवल की रिक्वायरमेंट नहीं होनी चाहिए जिस लेवल की सीएससी में रिक्वायरमेंट है। मैथमेटिक्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बनना चाहिए, उस लेवल के क्वेश्चंस आने चाहिए सर। वेक्टर कैलकुलस इंपॉर्टेंट नहीं था सीएससी में, पर अभी बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि हमें डॉट प्रोडक्ट ये सब निकालना होता है, तो वेक्टर कैलकुलस इंपॉर्टेंट बन जाएगा मैथमेटिक्स में। और इवन आपको डेटाबेस मैनेजमेंट सब्जेक्ट आना चाहिए क्योंकि हमें फाइनली ह्यूज डेटा सेट के साथ काम करना है। हमें कंप्यूटर नेटवर्क आना चाहिए क्योंकि हमारा डेटा हो सकता है या फिर हमारा जो स्टोरेज हम यूज कर रहे हैं, क्लाउड स्टोरेज यूज कर रहे हैं, तो कंप्यूटर नेटवर्क एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। डीबीएमएस भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। उसी के साथ साथ data data science and artificial intelligence के एक या फिर दो सब्जेक्ट्स होने चाहिए। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग पेपर होगा ये। और अगर आप इस पेपर के लिए एलिजिबल हो, आप इलेक्ट्रॉनिक्स के हो, सेकंड पेपर देना चाहते हो, डीए का दो।
क्योंकि ये पहला साल है इस पेपर का, किसी को आइडिया नहीं है, तो वो लगभग बहुत ही आसान टॉपिक से टच करेंगे। और मैं बताना चाहता हूँ कि आने वाले टाइम में 2024 एग्जाम के बाद डेफिनेटली हमारा खुद का भी gate exam का कोर्स होगा डीए के रिलेटेड, ठीक है। और डीए के लिए मेरे पास जबरदस्त टीम है, मतलब कोई कोचिंग बीट ही नहीं कर पाएगा हमारे कोर्स को, क्योंकि हमारे टीम में जबरदस्त लोगों ने इस पे काम किया हुआ है और बहुत सारे रिसर्च पेपर्स हैं उनके डीए में ही, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में ही। तो बहुत ही जबरदस्त कोर्स हम बना सकते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा पर्सनली बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि इसकी ज़रूरत थी सर। ज़माना चेंज हो रहा है, आ, आपको अभी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल की रिक्वायरमेंट होगी, कोडिंग का रिक्वायरमेंट, कोडिंग का बैरियर टूटते जा रहा है और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के कारण एक चैट जीपीटी जैसा एल्गोरिदम या फिर चैट जीपीटी जैसा मॉडल आपको कोई भी कोड निकाल के दे सकता है अगर आप प्रॉपर तरीके से नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग समझते हो। अगर आपको लिखने आता है सर टेक्स्ट कि आप चैट जीपीटी को समझा सको, तो नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के कारण चैट जीपीटी आपको एक्सपेक्टेड कोड निकाल के देगा, ठीक है। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल की बहुत ह्यूज रिक्वायरमेंट होगी। आने वाले टाइम में जॉब्स चेंज होने वाले हैं, प्लेसमेंट चेंज होने वाले हैं, पढ़ाने का तरीका चेंज होने वाला है। वो सारे कंपनीज अभी फिगर आउट कर रहे हैं कि एक्चुअल रिक्वायरमेंट क्या होगी फ्यूचर में। तो अगर आप अभी तक कंफ्यूज थे कि आपको प्लेसमेंट का प्रिपरेशन करना चाहिए या फिर gate exam का प्रिपरेशन करना चाहिए, ये सबसे बेस्ट टाइम है, या फिर आपकी मजबूरी है ऐसा मैं समझ सकता हूँ कि आपको gate exam का प्रिपरेशन ही करना चाहिए, क्योंकि कंपनीज भी अभी फिगर आउट कर रहे हैं सर कि हमें रिक्वायरमेंट क्या है, ठीक है। तो आप gate exam का प्रिपरेशन करो, दो साल मास्टर्स करो एआई में, डेटा साइंस में, कंप्यूटर विजन जैसे स्पेशलाइजेशंस में। अगर आपको कंप्यूटर विजन अब तक नहीं पता है तो आप अभी तक आंख बंद करके जी रहे हो, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा इंटेलिजेंस कौन सा होता है सर? हम सुन सकते हैं तो कोई, हम सुन नहीं सकते तो कोई प्रॉब्लम नहीं इतना बड़ा, हम कुछ बोल नहीं सकते इतना कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर हम देख ही नहीं सकते तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो हम किसी तरह से अपने सिस्टम को वो विजन देना चाहते हैं जो एक ह्यूमन कैरी करता है, जिसे कंप्यूटर विजन कहते हैं। तो अगर आप कंप्यूटर विजन को मर्ज कर पाए मशीन लर्निंग के साथ, एम्बेडेड सिस्टम्स के साथ, तो आपका इतना जबरदस्त प्रोफाइल बन रहा है जो इंडस्ट्री में अभी के टाइम पे रिक्वायर्ड है। Electric vehicles, self driving cars में क्या रिक्वायर्ड है सर?
आई वाला इंटेलिजेंस रिक्वायर्ड है, राइट, विजन इंटेलिजेंस रिक्वायर्ड है। तो मैं आप सबको बताना चाहता हूं, ये डीए पेपर जिस किसी ब्रांच के लिए आया है एज ए सेकंड पेपर, आपको सेकंड पेपर डीए ही देना चाहिए। आप मैकेनिकल इंजीनियर के हो, डीए पेपर दो। आप इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल के हो, आप सेकंड पेपर डीए दे दो, क्योंकि इसको क्रैक करना भी बहुत आसान होगा, उतने टफ क्वेश्चंस आएंगे नहीं और इतने ज्यादा लोग अपीयर भी नहीं करेंगे। और यहाँ पे कट ऑफ क्लियर करना आपके लिए कंपैरेटिवली ज्यादा आसान होगा। आपको अगर कंफ्यूजन था कि आप पांच छह महीने में कैसे gate exam क्रैक कर सकते हो, ये एक ऐसा पेपर आया है जो आपका वो सपना पूरा कर सकता है। तो मैं पर्सनली बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ और बहुत जबरदस्त काम किया IISc Bangalore ने, और IISc Bangalore मेरे हिसाब से इसके लिए बहुत रेस्पेक्ट अर्न करता है सबके तरफ से। तो कुछ लोग इसके बारे में भी गलत इंटरप्रिटेशन देंगे कि ये भी फीस ज़्यादा लेने के लिए किया है, कम बच्चे हो रहे थे और ज़्यादा फीस किसी तरह से लेने के लिए किया है, पर ये सब कुछ गलत है। Data science and artificial intelligence सिर्फ कंप्यूटर साइंस के लिए नहीं है, इसलिए ये हुआ है। यहाँ पे कोई भी ब्रांच के स्टूडेंट आ सकते हैं, ठीक है। आप इवन प्राइमरी पेपर अपना data science algorithm, sorry data science and artificial intelligence बना सकते हो, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है सिचुएशन फ्यूचर में, और एक तरह से सारे कोचिंग अभी सारे जितने भी थे सब अभी ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे इस पर्टिकुलर पेपर के लिए। और ये कोई वैसा पेपर नहीं है जो लोग नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ये एक ऐसा पेपर है जिसमें सारे गेट एस्पिरेंट्स इंटरेस्टेड होंगे, तो सारे कोचिंग को अभी वापस से हाथ पैर मारने हैं। तो आपको बहुत ज़बरदस्त फ्री मटेरियल भी मिलना वापस से स्टार्ट होगा इस ब्रांच के लिए, ताकि दिखा सके कि हम एक्सपर्ट हैं इस, इस वाले पेपर के लिए भी। तो कितने मिनट का डिस्कशन किया सर हमने? लगभग नौ मिनट का हमने डिस्कशन किया है। बहुत टाइम से मैं वीडियोस नहीं बना रहा था, पर क्योंकि मैं बिजी रहता हूँ, मैं खुद का एआई का कोर्स बना रहा हूँ, राइट। मैं पाइथन सिखाना चाहता हूँ जो भी रिक्वायर्ड है एआई के लिए, तो उसका वीडियो भी शाम को शूट होगा। तो मैं पर्टिकुलर पर्टिकुलरली इस पेपर के लिए बहुत इंटरेस्टेड हूँ और सेम मैं आपसे भी एक्सपेक्ट करता हूँ। प्लेसमेंट नहीं है आपके कॉलेज में, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। एआई एक ऐसा है जो अभी डेवलपमेंट स्टेज पे है। इवन मेरे हिसाब से ऑब्जेक्ट डिटेक्शन टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है, ठीक है, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन, क्योंकि हम जितना फास्ट डिसीजन लेते हैं कोई भी चीज दूर से भी देखने दिखने पे, उतना फास्ट डिसीजन लेना एक सिस्टम के लिए थोड़ा डिफिकल्ट है, ठीक है। जैसे हम ऑब्जेक्ट डिटेक्शन मेरे हिसाब से 2004 में फेस डिटेक्शन आर फीचर के थ्रू इंट्रोड्यूस हुआ था। ऑब्जेक्ट डिटेक्शन अभी भी इम्प्रूव हो रहा है। इवन फेस डिटेक्शन रिकॉग्निशन का मैंने बेस्ट पेपर अभी एम टी सी एन एन देखा था जो 2016 में आया था।
तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिए एक इंडिकेशन है, एक वैलिडेशन है कि ये डेवलपमेंट स्टेज पे है। तो अगर हम अभी इसमें कदम रखेंगे तो ये सैचुरेटेड फील्ड नहीं है सर, जैसे बाकी सारे जगह सबको आता है डीएसए, तो कंपनीज बोल रही है अभी हम इतने सारे लोगों की जरूरत क्यों है। जो चीज सबको आती है और जो सब लोग सीख रहे हैं उस स्किल का ओवर द टाइम वैल्यू कम हो जाता है सर, ले ऑफ होना स्टार्ट हो जाता है। ये प्रॉब्लम है। जो चीज डेवलपिंग स्टेज पे होती है उसे सीखना सबसे प्रॉफिटेबल आपके लिए काम होगा, ठीक है। तो एआई वो वैसा टेक्नोलॉजी है जो अभी डेवलपमेंट पे ही है, इसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट अभी भी होना है। और अभी आप इसमें अगर इंट्रोड्यूस होते हो, ये सैचुरेटेड मार्केट नहीं है, ये भी सैचुरेटेड होगा कुछ टाइम बाद, तब लोग इस पे आएंगे, पर तब आप एक्सपीरियंस कैरी करोगे, आपको रिप्लेस नहीं किया जा सकता। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.